तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाद लहें प्रेशर कंपेंसेटर फ्रो कंट्रोल के बारे में यह जो डाइग्राम है और जो हम लोग के टेक्सबूक में लिखा होता इसका वाकिंग वह हमें इतना समझ में नहीं यह था जब मैं भी स्टोडन था आपके जैसा मैं मैं आपको पहले बता दू कि यह भार की जो कवरिंग होते हैं यह होती है वेल बॉड़ी उसके बाद हमारा यह पॉपट ठीक है तो यह होता है अमरों का ओईल इन और ओईल आउट यहां से ओईल भाल जाता है और यह पॉपट होता है जो आगे बीचे मू करता है जो हम वर starter इक शेप रहता है जिसमें से ओउस्ट रहने के बादे से इसमें से फ्लो जाता है वह भी इसके बात इयह हम लोगी स्प्रिंग यह अर income कीशन का 요즘 का काम करेंगी अब इसका pressure compensated ऐसा नाम क्यों की रहा है और इसका मतलब क्या होता है सबसे पहले high speed में या फिर high flow में यह जो oil है वो अंदर आएगा और अंदर आने के बाद बेशक यह इस पॉपट को आगे की तरफ धक्का देगा तो यह आप देख सकते जैसे इसने पॉपट का आगे की तरफ ध अब हने खालो कर देगा यह देखिये यह अभी oil भी अंदर आ गया ठीक है तो अभी oil आगे पास नहीं हो सकता तो अभी क्या होगा अभी यह जो दोनों side है ना दोनों side पे जो बिकषथ दोनों साइट रहे प्रेशर और भार भांने के और यो पर पोपट के बार की बखनेृ गया कि बार बिगए अब यह स्प्रिंग ती जिसे कंप्रेश हुई थी और ऑइक पर और करने के बाद दाख यहAL पॉपट है कशपघ करने यह देखो यह दोनों तरफ का प्रेशा था उसके बाद यह बाद यह बाद आपको समझ में आऊगा इसके वकिंग के बार में अभी समझ लेते कि इसे प्रेशर कंपेंटर क्यों कहा जाता है तो इसका स्पेशल फिचर यह रिगार्ड़ेस अब प्रेशर यहां पे जो आउट यहां पे प्रेशर जाहए कितना भी हो कम हो जादा हो लेकिन यहां पे जो आपने वाल यह अंदर भेजते है वह प्रेशर जाद हो जाता है वह光 जाता है लेकिन होता है यहां पर आने के बाद प्रेशर ड्रॉप होता है बढ़ता है उससे कोई फरक ने बोटा यह और इस जो है वह कॉंस्टन फ्लो को अंदर की तरफ बेज़ेगा अंदर की तरफ इसके परदे से क्या होगा यह जो आउट होट है यहां से भी उतना ही हम लोगो मिलेगा अब होता क्या है मानले यहां से जो प्रेशर के बाद इसे जो फ्लोव कम ज्यादा होते रहता है मानले यहां पर फ्लोव कम ज्यादा हो गया तो क्या होगा अगर यहां पर प्रेशर कम ज्यादा हो गया यानि कि यहां पर फ्लोव कम ज्यादा हो गया तो यह जो और एक्सपांड होगी यह देखते है यह देखो यह इस पॉपट को आगे की तरफ ढखे लेगी अब इसके बदेसे क्या होगा यहाँ से यह आगे चला गया यहाँ से जो वॉल्यूम है वह बढ़ गया वापीस एक बर यहाँ पर देखना यह देखो यह अभी यह प्रेशर ड है Novik cable भी बढ़ गया राइट तो क्या होता है जब भी यहां से प्रेशाड राप हो यह नहां हो यहां से जो फ्लो म्ताव हो यहां वह यहां से कितने थे खृव्श अक्ना ऊहलिकिन एक बात है यह जो प्रेशर दिख सकता है फ्लोर्याप अ इसलिए इसे कहते प्रेशर कमपेंसेटेड यानि कि प्रेशर के बदले फ्लो कॉंस्टेंट में ले लो यहां पर जो प्रेशर है वो कम ज्यादा होते रहेगा लेकिन फ्लो आपको कॉंस्टेंट मिलेगा तो कहां पर फ्लो कॉंस्टेंट चाहिए रिगार्ड़ेस अब प्रे